वंदे मातरम दोस्तों, welcome to RAMAS GURUKUL, we believe in you. जी हां दोस्तों, हमें विश्वास है कि आप जिस लक्ष्य को निर्धारित करेंगे उसको पाकर ही दम लेंगे। आप जो है बीच रास्ते में कई बार मान लीजिए लड़खड़ाएंगे, गिरेंगे, लेकिन फिर आप उठ खड़े होंगे और फिर संघर्ष करोगे और इसी तरीके से जो है आपकी सफलता की कहानी लिखी जाएगी। दोस्तों नमस्कार, मैं हूं रामचंद्र पटेल और आप सबका स्वागत है पुनः इस YouTube के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, जहां आपको तैयारी करवाई जाएगी assistant professor की, आरएएस की और अन्य राजस्थान से जुड़े कई इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशंस। दोस्तों तो दोस्तों हमने assistant professor की, आ, कई सारे सेशंस लिए हैं। मैंने आपको बताया कि किस तरीके से कौन व्यक्ति जो है assistant professor की तैयारी कर सकता है। मैंने आपको यह भी बताया कि किस प्रकार से जो है एग्जाम का पैटर्न रहेगा, क्या SYLLABUS रहेगा, क्या BOOK LIST रहेगी। तो आप पुनः जो है बेसिकली अगर आपने नहीं देखा है सेशंस मेरे तो प्लेलिस्ट में जाकर के RAMAS GURUKUL पे वहां आप जरूर देखिएगा प्रीवियस सेशंस। तो आज का जो सेशन है दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि after knowing what is to be read, that is syllabus, from where you have to read, that is book list, now you have to understand how you can do preparation, how can start your preparation, that is exam pattern को आपको जानना होगा। और उसी एग्जाम पैटर्न को जानने के लिए मैं आज एक एनालिसिस वीडियो लेके आया हूं आप सब लोगों के लिए। यूनिट वाइज जो है बताऊंगा कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे प्रीवियस दो assistant professor के एग्जामिनेशंस में। दोस्तों जल्दी से दोस्तों आप एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि मेरा ऑडियो और वीडियो क्लियर है आप सब लोगों के लिए। Very good morning Mamta ji, Ramesh ji, very good morning. जल्दी से इस सेशन के लिंक को शेयर कर दीजिए। I think so, I am just testing the times, I mean which would be the most suitable time on this platform, जहां पर बेसिकली आपको assistant professor की जीके की जो है क्लासेस रेगुलर बेसिस के ऊपर स्टार्ट करवाई जाए। सो do comment, uh, कि आप प्रेफरेबल टाइमिंग क्या चाहते हैं जिस वक्त आपको जो है, uh, मैं करवा सकता हूं आपकी प्रिपरेशन RAJASTHAN GK से जुड़ी हुई। तब तक के लिए we will try and test, ठीक है, which would be the best, uh, particular time, ठीक है। चलिए, thank you very much Mamta ji. So देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। आज का जो सेशन है वो है राजस्थान पॉलिटी। दोस्तों मैंने बताया था कि RAJASTHAN GK जो पेपर थर्ड होता है वो 50 मार्क्स का होता है और बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपके सिलेक्शन के लिए, और उसमें भी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है राजस्थान पॉलिटी। राजस्थान पॉलिटी को जानना आपके लिए जो है फैक्चुअल बेसिस के ऊपर बहुत ही जरूरी है कि फैक्ट्स में आप जो है यहां पर स्ट्रांग होने चाहिए। आप देखिएगा किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछे गए हैं और किस तरीके से वो फैक्ट ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं। दोस्तों मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप RAMAS GURUKUL के साथ में बने रहेंगे और मेरी क्लासेस रेगुलर बेसिस पे लेंगे तो एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं होगा जो आपको संभवतः बेसिकली सॉल्व ना हो। ठीक है, एक आध कोई ऐसा क्वेश्चन हो जाए तो समझ में आता है वो नया क्वेश्चन बनाया गया होगा तो उसको भी सॉल्व करने की टैक्टिक्स मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो। Very good morning Rohit, very good morning. जल्दी से जल्दी एक बार सभी ग्रुप्स में इसके लिंक शेयर कर दीजिए सेशन का, ताकि हम लोग इस सेशन को शुरू कर सकें। For the time being let me introduce myself. ठीक है, मैं वर्तमान में सीनियर रिसर्च फेलो हूं दोस्तों। मैंने 3 बार नेट जेआरएफ निकाली है। RPSC का ASSISTANT PROFESSOR 2021 का जो, अ, इंटरव्यू है वो मैंने दिया था, ठीक है, और उसमें, अ, रिटर्न में भी काफी अच्छे मार्क्स थे। Somehow, uh, it was not that good कि हम जो है बेसिकली क्लियर कर सकते हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। इस बार साथ में मिलकर संघर्ष करेंगे और एक जो है सफलता की नई कहानी लिखेंगे दोस्तों। ठीक है, आप सब लोग बने रहिएगा मेरे साथ में। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने आरएस मेंस जो है 4 बार लिखा है और 2 बार इंटरव्यू दिया है। उसमें आई सिविल सर्विसेज का मेंस भी मैंने जो है दो तीन बार दिया हुआ है दोस्तों। तो अच्छा खासा अनुभव है जो मैं आप सब लोगों के साथ साझा करूंगा। Very good morning, uh, Preeti Meena ji, very good morning. तो, अ, शुरू करते हैं आज का सेशन। ठीक है दोस्तों, अ, टिप्स एंड टूल्स पे रहिएगा। ठीक है, जल्दी से जल्दी अपन जो है आंसर करने का प्रयास करेंगे आप सब लोगों के लिए। जैसा कि मैंने बोला था कि आप सब लोगों के लिए बाइलिंगुअल लेके आऊंगा, तो बाइलिंगुअल प्रश्न पत्र लेके आया हूं दोस्तों। ठीक है, आप सब लोग जो है इसका आंसर देने का प्रयास करिए। ठीक है, सबसे पहला प्रश्न पहले ही टॉपिक गवर्नर से है पॉलिटी के, राजस्थान पॉलिटी के गवर्नर से पहला क्वेश्चन है, which one of the following is not correctly matched. आपको ध्यान रखना है नॉट जैसे ही आता है, क्योंकि पेपर ऑफलाइन होगा। आप सब लोग ये याद रखिए कि पेपर को इसी तरीके से अंडरलाइन कर दीजिएगा पेपर में, जैसे ही यहां पर लगे कौन सा सही सुमेलित नहीं है तो नहीं पे या तो गोला लगा दीजिएगा और या फिर जो है आप उसको अंडरलाइन कर दीजिएगा। अब जल्दी से जल्दी जो है बेसिकली आप अपना बताइए कि क्या-क्या आंसर रहेंगे। ठीक है, चलिए आर्टिकल नंबर 153, ठीक है, मैं तो ये जानता हूं कि ए टी क्यू सी ओ अगर आपको याद है तो आपको आर्टिकल याद हो गए गवर्नर के, ठीक है। और अगर इसके आगे ई भी लगा दोगे तो definitely you will have everything in your hand itself, ठीक है। तो इतना अगर आपको याद हो गया तो आपको जो है ये सारे आर्टिकल्स याद हो जाएंगे, आपको आएंगे डेफिनेटली। रोहित आप बने रहिएगा, आपको एक एक प्रश्न बताऊंगा मैं, आपको एक एक प्रश्न जो है सॉल्व करवाऊंगा और आपको बताऊंगा। ये तो मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए जो है एक एग्जाम पैटर्न का एनालिसिस लेके आया हूं कि इस प्रकार के प्रश्न बनेंगे। जब हम सुचारू रूप से तैयारी शुरू करेंगे तो definitely, uh, will, uh, develop our command on these things, ठीक है। तो देखिए आर्टिकल नंबर 153, आप देखो स्पेसिफिक फैक्ट ओरिएंटेड है। आर्टिकल नंबर 153 में क्या दिया है, 56 में क्या दिया है, 54 में क्या दिया हुआ है और आर्टिकल 155 के अंदर में क्या दिया हुआ है, ठीक है। तो देखो आर्टिकल 153 के अंदर में office of the governor, office of the governor दिया हुआ है, ठीक है। तो 153 के अंदर में आपका आ गया ऑफिस, ठीक है, ऑफ द गवर्नर। उसके बाद में 154 में, 154 के अंदर में देखिए यहां पर आपने पढ़ा होगा executive power of the governor, मैंने आपको बता दिया ई 154, ठीक है। उसके बाद में 155 के अंदर में यहां रिमूवल दिया हुआ है दोस्तों, रिमूवल ऑफ द गवर्नर, ठीक है, फ्रॉम द ऑफिस। लेकिन मैंने आपको बताया 154 के बाद में ए टी क्यू सी आएगा। ए से आपका होता है अपॉइंटमेंट, ए से क्या होता है दोस्तों, अपॉइंटमेंट होता है। तो अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर कौन अपॉइंट करता है वो इसके अंदर में दिया हुआ है, ठीक है। सो अगेन ये वाला जो ऑप्शन है ये आपका मतलब गलत है। 155 के अंदर में क्या दिया हुआ है, अपॉइंटमेंट दिया हुआ है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा इसका, फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि आपको निकालना ही गलत है तो इसीलिए आपका ये सही उत्तर हो जाएगा। वहीं 156, अब देखो 154 आ गया, ये 155 आ गया। टी, टी से होता है टर्म, तो टेन्योर, टर्म और टेन्योर 155 में है। क्यू से होता है क्वालिफिकेशन, क्यू से क्या होता है दोस्तों, क्वालिफिकेशन, ठीक है, क्यू से होता है क्वालिफिकेशन, वो आपका हो गया नेक्स्ट 156, 157 के अंदर में। और उसके बाद में अगर आप देखेंगे, मैं इसको आपको थोड़ा सा बेहतर ढंग से लिख करके याद करके बताता हूं दोस्तों। इसी प्रकार से जो है हम क्लासेस के अंदर में सारी चीजें याद कर लेंगे दोस्तों। ये मेरा वादा है आपको कि आपको हर चीज याद करवाएंगे और हम जो है 40 प्लस मार्क्स लेके आएंगे। तो अगर मैं गवर्नर के ऑफिस की बात करता हूं तो 153 के अंदर में आपका क्या है, अ, ग-, governor, there shall be a governor, there shall be a governor, तो गवर्नर का ऑफिस दिया हुआ है in a state, in a state, ठीक है। उसके बाद में मैंने आपको क्या बोला दोस्तों, एक तो ई लगा दो, उसके बाद में ए टी क्यू सी और ओ याद कर लो, ये याद कर लो। 154 है एग्जीक्यूटिव पावर है, ई से एग्जीक्यूटिव, बाकी आप आगे देख लीजिएगा, कीवर्ड आपको याद रखना होता है। 155 के अंदर में ए से अपॉइंटमेंट, ए से होता है अपॉइंटमेंट, ठीक है। टी से होता है देखिए 156 के अंदर में टेन्योर या term of office, term of office, ठीक है दोस्तों। क्यू से होता है 157 के अंदर में क्वालिफिकेशन, क्या होता है दोस्तों, qualification, qualification of governor. C, C से हो गया आपका 158 में कंडीशंस, कंडीशंस, ठीक है। ओ से हो गया 159 के अंदर में आपकी ओथ। तो ये कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जिनको आप याद कर सकते हैं दोस्तों, और आपको बहुत ही अच्छे तरीके से याद होगा, कभी भूल ही नहीं सकते आप, ठीक है। बहुत ही सरल तरीके से मैं आपको पॉलिटी पढ़ाऊंगा और बताऊंगा, खोद खोद के बताऊंगा कि RPSC किस तरीके से प्रश्न निकाल करके लेके आती है और किस प्रकार के प्रश्न जो है पूछती है आप लोगों से, ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा अपना फोर्थ, ठीक है। कौन सा not correct पूछा था, ठीक है, तो ये मैंने आपको not correct बता दिया है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगले प्रश्न की तरफ है, देखिए ये क्वेश्चन आया है, who among the following, again governor से ही क्वेश्चन है, गवर्नर से दूसरा क्वेश्चन आ रहा है। Who among the following governors of the Rajasthan has been the chairman of Hindustan Aeronautics Limited. दोस्तों ये प्रश्न ऐसा है कि या तो आपको पता है या नहीं पता है, ठीक है, अदरवाइज कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। तो ओपी मेहरा, रघुकुल तिलक, सुखदेव प्रसाद और एम चेन्ना रेड्डी। आप देखिए ओपी मेहरा, रघुकुल तिलक, सुखदेव प्रसाद और एम चेन्ना रेड्डी, ठीक है। तो आप ये जब आप गवर्नर की वेबसाइट पे जाते हैं और गवर्नर की डिटेल्स पढ़ते हैं तो वहां आपको ये सारी चीजें मिलती हैं, ठीक है। Thank you Lal Singh Bhati ji for your great appreciation, ठीक है। सो, यहां पर सही उत्तर क्या होगा दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा ओपी मेहरा। ओपी मेहरा जो हैं ये थे अपने हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के चेयरमैन भी रहे हैं दोस्तों, ठीक है, ये गवर्नर भी रहे हैं। तो इस तरीके से अपन देखेंगे लिस्ट ऑफ गवर्नर्स, कौन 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 से फॉर्मर गवर्नर्स रहे थे, ठीक है, उनके क्या क्या स्पेसिफिक कार्यकाल रहे थे, किसके दौरान प्रेसिडेंट रूल लगा था, ऐसे कई सारे ऐसे फैक्ट्स हैं जो RPSC के हर एग्जाम में, चाहे आरएस ले लो, चाहे आप assistant professor ले लो, चाहे आप एसआई का एग्जाम ले लो, या फिर फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम ले लो, या कोई भी एग्जाम जिसमें RAJASTHAN POLITY जो है भूमिका निभाती है, वहां पर इस प्रकार के प्रश्न आपको देखने को जरूर मिलेंगे, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या है, ओपी मेहरा है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आज देखो, आज अगर क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमें आएगा नहीं, ठीक है। आप बने रहिएगा RAMAS GURUKUL पे, अंततः हम फिर से इस प्रश्न पत्र को करेंगे, ठीक है, कंप्लीट एग्जाम मोड के अंदर में करेंगे और उस वक्त आप इस सब के जो है आंसर देने के काबिल बन जाएंगे दोस्तों, ये मेरा वादा है आपसे, ठीक है। चलिए, by which constitutional amendment act the institution of Raj Pramukh, आप सब लोगों को पता है गवर्नर का जब इंस्टीट्यूशन था, मैंने इंटीग्रेशन पढ़ाया आप लोगों को, अगर आपने इंटीग्रेशन का वीडियो नहीं देखा है तो देख के आइएगा, ठीक है। तो गवर्नर से पहले कौन सी पोस्ट थी? राज प्रमुख। तो ये जो राज प्रमुख है ये एबॉलिश राजस्थान के अंदर में किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के अंदर में हुई थी? एक हिंट मैं आपको दे सकता हूं कि हमने जब राजस्थान का छठा चरण करा था स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन वाला, ठीक है, उस छठे चरण के अंदर में जो है बेसिकली अपना जो है राज प्रमुख का पोस्ट जो है खत्म कर दिया गया था, ठीक है। किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा राजस्थान में राज प्रमुख संस्थान को समाप्त कर दिया था? उसी दौरान उस साल में, अगर आपको वो साल भी याद आता है तो आप कुछ ऑप्शंस एलिमिनेट कर सकते हो, है ना। कुछ ऑप्शंस, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट कब आया था थोड़ा सा याद करने का प्रयास करेंगे तो आपको डेफिनेटली इसका आंसर आ जाएगा। डेफिनेटली रोहित, मैं सेट की CUT-OFF का वीडियो जल्दी वापस आप लोगों के लिए बनाऊंगा। बिल्कुल सही उत्तर है ममता जी, प्रीति जी। सातवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट अगर आप देखेंगे तो मैंने आपको बताया भी था वहां पर स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन के दौरान, और इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। इसका सही उत्तर क्या है? थर्ड है, बिल्कुल सही है आपका उत्तर ममता जी, ठीक है, और प्रीति मीना जी, ठीक है। तो ये जो है सातवां अधिनियम था जिसके अंदर राज प्रमुख की पोस्ट खत्म कर दी गई थी और गवर्नर की पोस्ट शुरू हो गई थी, ठीक है। तो कमेंट करके बताइए कि सबसे पहले जो है गवर्नर कौन थे राजस्थान के, सबसे पहले राजस्थान के गवर्नर कौन थे। चलिए आगे देखते हैं। In which in the year 2020 how many ordinances have been promulgated by the governor of Rajasthan. अब आप देखिए दोस्तों, चार प्रश्न आए हैं इस 20 में से जो कि गवर्नर से डायरेक्ट आ गए हैं, तो गवर्नर को पढ़ना कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहला ही हम टॉपिक राजस्थान में क्या करेंगे, गवर्नर का टॉपिक करेंगे। और ये देखना आपको मैं बताऊंगा कि अगर आपने भी उस साल जो है गवर्नर की वेबसाइट विजिट की होती या फिर राजस्थान स्टेट असेंबली की वेबसाइट विजिट की होती तो वहां स्पष्टतया इसका जो आंसर है वो लिखा हुआ है, 5 है, 7 है, 8 है या 11 है। स्पष्टतया क्लियर आपको वहां पर जो है आंसर आपको मिल जाता दोस्तों, ठीक है। हेलो प्रिया जी, तो ये जो है वहां से आपको वेबसाइट से मिलेगा और आपको वेबसाइट जाकर के विजिट करके सारी मेहनत करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ पढ़िएगा, मैं आपके लिए मेहनत करूंगा और मैं आप लोगों के लिए वो सारे नोट्स बना करके आपको रेडीमेड क्लास के अंदर में पढ़ाऊंगा। बस एक ही वादा करिएगा कि सिंसियरली आप क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। और आप जितने बच्चों तक बात पहुंचा सकते हैं पहुंचाइए। assistant professor RAJASTHAN GK का यहां पर जो पेपर है RAMAS GURUKUL पे, वो निशुल्क आप सब लोगों के लिए मैं लेकर के आ रहा हूं दोस्तों। विमलेश पटेल जी बिल्कुल, गुरुमुख निहाल सिंह बहुत ही अच्छे, बहुत अच्छे। तो यहां पर बिल्कुल यहां सही उत्तर है ममता जी आपका, ठीक है, आठ एट है। देखिए राजस्थान पॉलिटी प्रिया जी आपके लिए जो है assistant professor अगर आप राजस्थान के बनना चाहते हैं और आप आउटसाइडर अगर स्टेट के हैं तो डेफिनेटली आप सब लोगों के लिए ये वीडियोस बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं। जन जन तक पहुंचाइए, है ना, कि हम सब बनेंगे प्रोफेसर जी, ठीक है। चलिए पांचवा प्रश्न है, who of the following have been the chief minister of Rajasthan for three और मोर टाइम्स। देखो ये लीक से हटके क्वेश्चन पूछा गया था, हर बार पूछा जाता था सबसे ज्यादा बार कौन बना, ठीक है, सबसे लंबा टेन्योर किसका रहा। इस बार पूछ लिया कि ऐसे कौन से सारे हैं जो तीन या उससे अधिक बार जो है चीफ मिनिस्टर बने हैं दोस्तों, ठीक है, तीन या उससे अधिक बार चीफ मिनिस्टर कौन बने। देखिए सबसे पहले तो कमेंट करके बताइए सबसे लंबा कार्यकाल किसका रहा, ठीक है। अभी तो यहां पर जो है वर्तमान के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम नहीं है, नहीं तो उनका भी नाम आ जाता है ना। Very good morning Poonam Pandit ji, very good morning. बिल्कुल प्रीति जी, गुरुमुख निहाल सिंह जी पहले गवर्नर ऑफ राजस्थान रहे हैं। चलिए निम्नलिखित में से कौन से तीन या अधिक बार जो है राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे हैं। आप देखिए ऑप्शन में देखिए मोहनलाल सुखाड़िया है, भैरव सिंह शेखावत है, शिवचरण माथुर है। शिवचरण माथुर साहब दो बार बने थे। शिवचरण माथुर को अगर मैं हटा दूं तो मेरे पास में एलिमिनेट हो जाते हैं कुछ ऑप्शंस, ठीक है, और उनको अगर मैं ऑप्शंस को एलिमिनेट कर देता हूं तो मेरे पास में सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन बचता है दोस्तों, ठीक है, सिर्फ एक ऑप्शन बचता है मेरे पास में अगर मैं एलिमिनेट कर देता हूं सिर्फ देख करके कि कौन कौन से ऑप्शंस हैं। अब आप देखिए भैरव सिंह शेखावत तीन बार जो है बिल्कुल बने थे, मोहनलाल सुखाड़िया भी बने थे और हरिदेव जोशी जी भी बने थे, ठीक है। तो ये सारे तीन या उससे अधिक बार वाले में ऑप्शन में हैं, तो डेफिनेटली इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, फोर्थ होना चाहिए इसका सही आंसर, फोर्थ। भैरव सिंह शेखावत, मोहनलाल सुखाड़िया और हरिदेव जोशी जी, ये इसका सही है। अब ये जो टॉपिक है वो आपका सेकंड टॉपिक आता है chief ministers of Rajasthan. Governor हमने पढ़ लिया, गवर्नर से चार प्रश्न आए थे, उसके बाद पांचवा प्रश्न सीधे देखो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आ रहा है सब कुछ, जैसा SYLLABUS वैसा ही एकदम सिस्टमैटिकली आ रहा है और इसी तरीके से अपन पढ़ते जाएंगे दोस्तों, ठीक है। क्लास के अंदर मैं ऐसा पढ़ाऊंगा कि आपको लगेगा ही नहीं कि बेसिकली आप राजस्थान पॉलिटी पढ़ रहे हैं, बहुत ही सरलता से। तो रोहित बिल्कुल डी ऑप्शन करेक्ट है, ममता जी डी ऑप्शन, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है।
तो ये देखिए अगला मैं आपको बात करता हूं, सिक्स्थ क्वेश्चन है, ठीक है, इसका हिंदी में मैं आपको बताता हूं। देखिए legislative assembly, council of ministers आ जाता है, उसके बाद में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के टॉपिक से ये क्वेश्चन आया है। Which among the following statement about the legislative assembly of Rajasthan is और आर करेक्ट, सही कौन सा है पूछा गया है, सही कौन सा है ये पूछा गया है दोस्तों, ठीक है। तो सही देखिए कौन सा है। सबसे पहले the strength of Rajasthan state assembly was 16 in 1952। यह प्रश्न बहुत ही रोचक प्रश्न होते हैं, हमें लगता है कि ऐसे प्रश्न पूछे नहीं जाते हैं, फैक्ट है कौन याद करता है, लेकिन राजस्थान में तो यही पूछे जाते हैं दोस्तों। और मैं आपको पूरे टेबल से क्रोनोलॉजिकल तरीके से ही बताऊंगा कि स्टेट असेंबली की स्ट्रेंथ कितनी रही थी। The rules and procedures conduct of business in Rajasthan legislative assembly was first framed in 1956 के अंदर, and there are 18 standing committees of Rajasthan Legislative Assembly, out of which 4 are the financial one. तो दोस्तों यहां जो है सही ऑप्शन में क्या है, A and B. I guess fourth option आपको दिख नहीं रहा होगा, दिख रहा है, ओके फाइन दिख रहा है। तो ए एंड बी है, सेकंड ऑप्शन में ए एंड सी है, फिर क्या है बी एंड सी है और ए बी एंड सी है। वैसे तो अगर मैं इस क्वेश्चन को नहीं भी जानता हूं दोस्तों, मैं अक्सर इस तरीके के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए एक ट्रिक लगाता हूं, ठीक है। कई बार वो काम करती है, कई बार नहीं भी करती है, लेकिन इस केस के अंदर में डेफिनेटली करेगी। जब आपको लगता है बेसिकली कि कुछ एक ऐसा ऑप्शन है, ठीक है, वैसे तो संशय होता है इसके अंदर में, अगर आपको फैक्ट पता है तभी आप ये कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि दूसरे में भी लागू हो रही है ये चीज, ठीक है। देखो 18 स्टैंडिंग कमिटी नहीं है यहाँ पर, ठीक है, ऑफ राजस्थान लेजिस्लेटिव असेंबली। हम ये देखेंगे कि कौन-कौन सी स्टैंडिंग कमिटीज हैं, उसके चेयरमैन कौन रहे हैं, मेंबर्स कौन रहे हैं, ये सब। तो इसमें जो है बेसिकली अगर मैं सी एलिमिनेट कर देता हूं तो मेरा सी का ऑप्शन एलिमिनेट हो जाता है और आंसर क्या है, ए एंड बी, ए बन जाता है दोस्तों। ए एंड बी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, ए एंड बी। तो ये अपन करेंगे, ठीक है, स्टैंडिंग कमिटीज वगैरह राजस्थान स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली की एज it is question वहां से पिक हुए हैं दोस्तों, ठीक है। मैं आपको सिर्फ बता देना चाह रहा हूं पूनम जी, जल्द ही जो है आपकी 5 पीएम वाली जो नेट जेआरएफ वाली क्लास है वो सुचारू ढंग से चलेगी डेफिनेटली, ठीक है। अभी फॉर द टाइम बीइंग कुछ इश्यूज हैं टाइम्स को लेकर के, इस वजह से थोड़ा सा मैं नहीं ले पा रहा हूं, ठीक है। ए एंड बी इसका सही उत्तर है। चलिए, before the integration of Rajasthan, ये देखिए मैंने राजस्थान का इंटीग्रेशन आपको करवा दिया था। अगर आपने RAMAS GURUKUL का चैनल देखा हो तो उसमें मैंने आपको जो है एक क्वेश्चन भी डाला था, अगर आपने सॉल्व किया हो तो। इसका आंसर आप देखिए, Before the integration of Rajasthan, who among the following was not a chief minister of democratic government of earlier Rajasthan? अब यहां पर यह पूछना यह चाह रहा है, चाहे वो चीफ मिनिस्टर हो, बाद में क्योंकि प्राइम मिनिस्टर का नाम ही बदलकर चीफ मिनिस्टर कर दिया था, तो आपसे यह भी पूछ रहा है इनडायरेक्टली कि प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर कौन-कौन रहे थे इनमें से और कौन सा नहीं रहे थे। अब देखिए शोभालाल, ठीक है, इनका नाम पूरा है शोभालाल कुमावत, गोकुल लाल असवा, माणिक्यलाल वर्मा और भोगीलाल पांड्या। ठीक है, शोभाराम कुमावत, गोकुल लाल असवा, माणिक्यलाल वर्मा और भोगीलाल पांड्या। तो आपने इंटीग्रेशन का अगर वीडियो देखा होगा तो डेफिनेटली इस क्वेश्चन को आप सही से उत्तर देंगे। ठीक है, कि इनमें से कौन से नॉट पूछा है, निम्न में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा प्रारंभिक राजस्थान का लोकतांत्रिक सरकारों का मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं दोस्तों। ठीक है, याद रखना, नहीं, नहीं वाला पूछा है। ठीक है, तो इसके अंदर में जो है शोभाराम, शोभालाल कुमावत तो डेफिनेटली पहले रहे थे, उसके बाद में गोकुललाल असवावा भी रहे थे, ठीक है, और माणिक्यलाल वर्मा भी रहे थे। ठीक है, माणिक्यलाल वर्मा भी रहे थे दोस्तों। अब आप देखिए भोगीलाल पांड्या जो है वो नहीं रहे थे, भोगीलाल पांड्या जो है वो नहीं रहे थे दोस्तों। ठीक है, तो ये जो है आप देखिए इसका सही उत्तर क्या होगा, भोगीलाल पांड्या। भोगीलाल पांड्या जो है डूंगरपुर से थे, ठीक है, और ये चीफ मिनिस्टर नहीं रहे हैं। ठीक है, डूंगरपुर प्रजामंडल से जुड़े हुए थे। देखो द चीफ जस्टिस, अब ये राजस्थान हाईकोर्ट का क्वेश्चन आ गया, the chief justice and other जजेस of the state high courts are appointed by, ठीक है, चीफ जस्टिस जो है और बाकी सारे हाई कोर्ट के, राजस्थान हाई कोर्ट अपने SYLLABUS में है, तो आप बताइए कि किसके द्वारा ये अपॉइंटेड किए जाते हैं। हिंदी में पढ़िए आप, देखिए कि राज्य के मुख्य न्यायाधीश व अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है। तो आप ऑप्शंस देखेंगे कि सबसे पहला ऑप्शन है president in consultation with chief justice of India and the governor of the state. फिर आ गया governor of the state in consultation with president, ठीक है, chief justice of India and the state council of minister. फिर chief justice of India in consultation with the president and the governor of the, और governor on the recommendation of the chief minister of state. अगर आपने थोड़ा बहुत बेसिक पॉलिटी भी पढ़ा है तो आप देखते ही सारे ऑप्शंस को एलिमिनेट कर देंगे। ठीक है, गुड मॉर्निंग कुसुम सोलंकी जी। अगर आपने थोड़ा बहुत भी पॉलिटी, पॉलिटी पढ़ा है, ठीक है, और आपको पता है कि न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, तो आप जो है बेसिकली इसको सही से एलिमिनेट करते हुए सही ऑप्शन की तरफ जो है बढ़ जाएंगे। ये याद रखिएगा, आज की क्लास में हो सकता है आपको प्रश्न ना आ रहे हों, लेकिन मेरा वादा है कि जब हम दोबारा पुनः इन्हीं क्वेश्चंस को और इस प्रकार के क्वेश्चंस को करेंगे, ठीक है, लगभग तीन महीने बाद की बात कर रहा हूं मैं, वैसे तो हम रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, लेकिन तीन महीने के आसपास के अंतराल के अंदर में अगर मैं देखूं, ठीक है, जब हमारे कोर्स कंप्लीट हो जाएगा राजस्थान ASSISTANT PROFESSOR के PAPER 3 GK का, उस दौरान आप सक्षम होंगे इसको करने में। देखिए, सबसे पहला तो आपको पता होना चाहिए कि एक जज, एक न्यायाधीश को कौन अपॉइंट करता है। तो आपको सिंपल सा बता देता हूं कि अपॉइंट कौन करता है, प्रेसिडेंट।
अब किसकी सलाह पर करता है? तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, और क्योंकि यहां स्टेट से है तो स्टेट में गवर्नर की सलाह भी लेना अनिवार्य है। लेकिन दोस्तों अगर आपको सिर्फ इतना ही पता होता कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है, तो आप इन स्टेटमेंट्स को देखिए, प्रेसिडेंट अपॉइंट कर रहा है, ठीक है, आर अपॉइंटेड बाय प्रेसिडेंट। क्या यहां आंसर है प्रेसिडेंट? यहां गवर्नर है, नहीं है, हटाओ। यहां आंसर है क्या प्रेसिडेंट अपॉइंट कर रहा है क्या? नहीं, हटाओ। गवर्नर अपॉइंट कर रहा है, हटाओ। यहां पर तो क्योंकि एक ही ऑप्शन ऐसा है, कोई विचलित करने वाला प्रश्न है ही नहीं इसमें, सीधा एक ही ऑप्शन बोल रहा है प्रेसिडेंट। आगे की राम कथा तो ठीक है, सही है कि नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वैसे तो सही है, लेकिन अगर आपको सिर्फ इतना पता है कि प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है हाई कोर्ट के जजेस को और chief justice of high court को, तो आप ऑप्शन वन की तरफ जो है बेसिकली रुक करते, और आपका ये ऑप्शन वन यानी president in consultation with chief justice of India and the governor of the state, ये जो है आपका एकदम सही हो जाता दोस्तों। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए? भारत के मुख्य न्यायाधीश और राज्य के राज्यपाल के साथ परामर्श कर राष्ट्रपति के द्वारा, किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। ये इसका सही उत्तर है, president in consultation with chief justice of India and the governor of the respective state, ये इसका सही उत्तर होगा दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे की बात करते हैं। Question number nine, again Rajasthan high court से यह प्रश्न आया था दोस्तों। हालांकि इससे इसके आसपास सब कुछ प्रिपेयर कर चुका था सिवाय एक डेट के जो इसने पूछ ली है। मैंने बहुत मेटिकुलसली जो है राजस्थान हाईकोर्ट की वेबसाइट से सारे नोट्स डेवलप किए थे। समहाउ एक क्वेश्चन ऐसा था जो आया भी था दोस्तों, ठीक है, लेकिन एक ऐसा भी था जो नहीं भी आया, ठीक है, लेकिन हम डेफिनेटली इन सबको कर लेंगे देखिए। ठीक है, अब देखिए, from which of the following dates the rules of Rajasthan High Court of jurisdiction for Rajasthan 1952 came into force. ठीक है, निम्नलिखित में से किस तारीख को राजस्थान उच्च न्यायालय के नियम 1952 प्रभावी हुए? कब से 1952 वाले जो नियम है वो प्रभावी हुए, ऐसा प्रश्न पूछ रहा है ये। ठीक है, ऐसा प्रश्न ये पूछ रहा है। तो आप देखिए इसके अंदर में 16 जनवरी 1952 है, 15 अगस्त 1952 है, फर्स्ट अक्टूबर 1952 है और थर्टी फर्स्ट दिसंबर 1952 है। तो साल को लेकर के तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि उन्नीस सौ बावन के अंदर में ही जो है इंप्लीमेंट हुए थे, लेकिन ये डेट जो है इसको लेके आई मीन जब मैंने अपना एग्जाम दिया था तो मुझे खासा कंफ्यूजन था अक्सर यूजुअली जो है, आ, लेकिन फाइनली इसका जो आंसर है वो मैं आपको बता देता हूं, फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 1952। और मैं ये आपको क्लास लेते समय बताऊंगा भी कि ये प्रश्न किस प्रकार से फ्रेम किया गया और कहां से फ्रेम किया गया है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। इसका सही उत्तर क्या होगा नाइन्थ का? ठीक है, ये मैं आपको यूनिट वाइज यानी कि यूनिट वाइज ये लेके आया हूं, ठीक है, और देखिएगा अपन जब करेंगे राजस्थान पॉलिटी से बिगिन करेंगे, इसलिए मैं पहला से जो सेशन है आपका राजस्थान पॉलिटी का लेके आया हूं। हम 2021 वाला assistant professor के क्वेश्चंस देखेंगे, उसके बाद में हम देखेंगे कि 2014 के अंदर में किस प्रकार से प्रश्न आए थे। उसके बाद तमाम ऐसे RPSC के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो तो देखने हैं ही, वो तो मस्ट हैं दोस्तों, ठीक है, तो वो हम करेंगे। जी सुरेंद्र जी हेलो, सुरेंद्र चौधरी जी आपका बहुत बहुत स्वागत है RAMAS GURUKUL के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। ठीक है, मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं कि आपने अपने प्रिपरेशन के लिए RAMAS GURUKUL का साथ चुना। ठीक है, Who was the pro tem speaker of 15th Rajasthan Legislative Assembly? अभी सारे नवनिर्वाचित सदस्य होते हैं तो उनको शपथ दिलाना और स्पीकर का अपॉइंटमेंट करना, ये जो कार्य होता है वो प्रो टर्म स्पीकर का होता है। तो सबसे पहले मनोनीत किया जाता है प्रो टर्म स्पीकर को, इलेक्ट नहीं किया जाता है, मनोनीत किया जाता है दोस्तों। और वो कौन होता है? वो यूजुअली जो है सबसे सीनियर मोस्ट जो member of the legislative assembly जो चुन करके अभी आए हैं वो होता है। तो आपको देखिए कि पंद्रहवीं जो है राजस्थान का जो इलेक्शन हुआ था दिसंबर का, ठीक है, उस दौरान बेसिकली क्या है, आप देखिए कि गुलाब चंद्र कटारिया जो थे वो सबसे जो हैं सीनियर मोस्ट थे। आप इनका नाम डेफिनेटली आपने अभी हाल ही में चर्चा में रहा है और सुना भी होगा कि इन्हें जो है अभी हाल ही में, पहले ये लीडर ऑफ अपोजिशन थे, ये क्या थे देखो, लीडर ऑफ अपोजिशन थे, लीडर ऑफ अपोजिशन थे, ठीक है। और अब इनको वर्तमान में जो है बेसिकली इनको बना दिया गया है गवर्नर। अभी गवर्नर बना दिया गया है कहां का दोस्तों, असम का। असम का इन्हें गवर्नर नियुक्त कर दिया गया है। और उस वक्त क्योंकि ये सीनियर मोस्ट थे तो इन्हें जो है प्रोटम स्पीकर के रूप में चुना गया था। जिसका सही उत्तर क्या होगा, गुलाब चंद्र कटारिया। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल सही, Rohit D, Vimlesh ji D. So देखिए मैं आपको विश्लेषणात्मक जो है ये सेशन लेके आया हूं, कुछ चीजें हम एनालाइज करेंगे, जहां टीका टिप्पणी करनी होगी वहां पर हम समझाएंगे भी आपको क्लियरली, लेकिन क्लास के अंदर में हम अच्छे से समझेंगे दोस्तों, हर एक पहलू को राजस्थान पॉलिटी के समझेंगे। और 40 प्लस मतलब 20 में से 20 क्वेश्चन हमें सही करने का जो है प्रिपरेशन करनी है, ताकि हमारे 40 प्लस जो है मार्क्स आ सकें। ठीक है, ये देखिए अब मैंने आपको RPSC समझा दिया था, ठीक है, लेकिन देखिए एक नया, हालांकि इसका एक सेगमेंट मैंने आपको बताया था, लेकिन स्टिल उसकी वजह से क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पा रहा था। ठीक है, तो ये एक नया क्वेश्चन, अब क्योंकि RPSC से रिलेटेड भी नए क्वेश्चन आने लग गए हैं। Which of the following former women, ठीक है, members of the Rajasthan Public Service Commission has also been a member of UPSC. ऐसे कौन सी RPSC की वुमेन मेंबर, मैंने आपको बताया कि अभी आने वाले समय में वुमेन मेंबर वाले क्वेश्चंस डेफिनेटली आपको और देखने को मिलेंगे कि कितने वुमेन मेंबर्स हैं, कौन-कौन सी हैं, पहली कौन सी वुमेन मेंबर हैं, ये सारी चीजें। ठीक है, तो आप देखिए इनका नाम मैंने आपको RPSC में बताया था, अगर नहीं देखा हो तो प्लेलिस्ट में जाके RPSC देखिए। श्रीमती कांता कथूरिया, श्रीमती कमला भील, श्रीमती प्रकाशवती शर्मा और श्रीमती दिव्या सिंह। तो इनमें से कौन सी जो हैं वो यूपीएससी की भी, मतलब RPSC की तो है ही, उसके बाद में RPSC से ये क्या है वापस जाकर के अपग्रेड हुई, ठीक है, वापस से रीअपॉइंट हुई कहां पर, यूपीएससी में, यूपीएससी में भी ये मेंबर रही हैं। ठीक है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा, देखो कांता कथूरिया तो डेफिनेटली मैंने आपको बताया था, तो वन तो डेफिनेट है, तो दो ऑप्शंस तो आपके पास में हट जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में ये एक है कि एक तो कांता कथूरिया है और इसका सही उत्तर दूसरा क्या है, प्रकाशवती शर्मा जी जो हैं, ये दो रही हैं, ये दो जो हैं क्या रही हैं, यूपीएससी की मेंबर भी रही हैं दोस्तों, ठीक है। तो राजस्थान लोक सेवा आयोग में निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व महिला सदस्य जो हैं संघ लोक सेवा आयोग की भी सदस्य रही हैं, तो कांता कथूरिया और प्रकाशवती शर्मा, यानी कि ऑप्शन टू, वन एंड थ्री, ये आपका सही उत्तर इसका है दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Among the जजेस of the Rajasthan High Court who were administered oath on 29 August 1949, which one is paired incorrectly? दोस्तों इससे पूर्व RPSC के अंदर में इस प्रकार के प्रश्न पूछे नहीं गए थे, लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मैंने जो है नोट्स प्रिपेयर किए थे राजस्थान हाई कोर्ट के, और उस नोट्स के अंदर में आपको जो है ये चीजें हूबहू मिलेगी दोस्तों, ठीक है। राजस्थान हाई कोर्ट के स्पेशल नोट्स बनाए थे मैंने, ठीक है, और उसके अंदर में आपको हूबहू मिलेगी। ये कुछ ऐसे नोट्स बनाए थे, इस तरीके के नोट्स बनाए थे, और मैं आपको बताऊंगा कि ये नोट्स में से किस पेज से ये क्वेश्चन आया है, ठीक है। आप देखिए ये आया है पेज नंबर टू के, पेज नंबर टू के अंदर में देखिए 29 अगस्त 1949 को, यानी कि इस तारीख को क्या है, राज प्रमुख जी ने, महाराजा सवाई मान सिंह जी ने ओथ दिलाई थी first chief justice of Rajasthan High Court. First chief justice जो है, first chief justice of Rajasthan High Court वो कौन थे दोस्तों? कमलकांत वर्मा जी, कमलकांत वर्मा जी थे फर्स्ट चीफ जस्टिस। ये भी क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके साथ साथ ग्यारह ऐसे जजेस थे, प्लस इसके साथ में प्लस अगर मैं बात करूं तो ग्यारह जजेस थे जिनका अपॉइंटमेंट किया था दोस्तों, ग्यारह जजेस थे जिनका अपॉइंटमेंट किया था। तो आप वो नोट कर लीजिए, मैं आपको बताता हूं, उसके बाद आप इस प्रश्न को करेंगे और डेफिनेटली आप इसको सही करेंगे, ये मेरा दावा है, ठीक है। तो उनतीस, उनतीस अगस्त, ठीक है, 1949 की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। राज प्रमुख, राज प्रमुख, ठीक है, महाराजा, महाराजा सवाई मान सिंह, सवाई मान सिंह जी, ठीक है, इन्होंने क्या किया था, ओथ दिलवाई थी। किसे दिलवाई थी? First chief justice of Rajasthan high court, और वो कौन थे? कमल कांत वर्मा जी थे, कमलकांत वर्मा जी थे फर्स्ट। उसके साथ साथ में प्लस अगर मैं बात करूं, प्लस इलेवन जजेस, इलेवन जजेस को भी ओथ दिलवाई थी दोस्तों, इलेवन जजेस। अब इलेवन जजेस के नाम लिखिए, कौन कौन से वो ग्यारह जजेस थे, ठीक है, मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले तो उनका प्लेस और उसके बाद में उनका नेम। तो देखिए, जोधपुर से दो थे, जोधपुर से कितने थे दोस्तों, याद कर लीजिए, दो थे। कौन कौन थे देखिए, जस्टिस, जस्टिस लाला नवल किशोर, जस्टिस लाला नवल किशोर जोधपुर से थे दोस्तों। उसके बाद में दूसरे जो जजेस, जज थे, पहले जज ये हो गए, दूसरे जज कौन थे दोस्तों? दूसरे थे जस्टिस अनवर अमर सिंह, सॉरी जस्टिस कुंवर है, अनवर नहीं है, जस्टिस कुंवर अमर सिंह जसोल, अमर सिंह जसोल जी थे, ये जोधपुर से थे। उसी तरीके से अगर मैं बात करूं जयपुर की, तो जयपुर से भी दो जजेस अपॉइंट हुए थे। कौन-कौन हुए थे दोस्तों? ठीक है, जस्टिस कंवर लाल बापना, कंवर लाल बापना। उसके बाद में जो फोर्थ अपॉइंट हुए थे दोस्तों, वो हुए थे जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम। ये वैसे भी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं क्योंकि ये एकमात्र ऐसे मुस्लिम जज थे जो अपॉइंट हुए थे उस ग्यारह जजेस के अंदर, ठीक है। तो ये दो जजेस आप, चार जजेस आपने याद कर लिए। जोधपुर से कौन थे? जस्टिस लाल नवल किशोर। उसके बाद में जस्टिस कंवर अमर सिंह जसोल। जयपुर से कौन थे? जस्टिस, अ, अ, कंवर लाल बापना, ठीक है, और मोहम्मद इब्राहिम, ठीक है। उसके बाद में आप देखिए थर्ड अगर मैं बात करूं उदयपुर से, चार हमने कर लिए हैं, उदयपुर से भी दो थे, कौन थे कि देखो जस्टिस जवान सिंह रणावत, जवान सिंह रणावत और जस्टिस शार्दुल सिंह मेहता। दोस्तों ये आपको याद तो करने ही पड़ेंगे, इसका कोई और ऑप्शन है नहीं। फोर्थ अगर मैं बात करूं तो बूंदी से अपॉइंट हुए थे, बूंदी से सातवें जो जज अपॉइंट हुए थे वो थे जस्टिस दुर्ग शंकर दवे, जस्टिस दुर्ग शंकर दवे, ठीक है। देन उसके बाद में आप देखिए कि बीकानेर से अपॉइंट हुए थे, बीकानेर से अपॉइंट हुए थे हमारे आठवें जज, और वो कौन थे? जस्टिस त्रिलोचन दत्त, जस्टिस त्रिलोचन दत्त। फिर देखिए छठे जो थे वो अपने अलवर से थे, अलवर डिस्ट्रिक्ट से जो नौवे जज अपने अपॉइंट हुए वो हुए हैं जस्टिस आनंद नारायण कौल, आनंद नारायण कौल। देन भरतपुर से जज हुए थे अपॉइंट एक, भरतपुर से एक जज अपॉइंट हुए थे, ठीक है। कौन थे देखिए, दसवें जज थे वो अपने जस्टिस के के शर्मा, जस्टिस के के शर्मा, ठीक है। और last and the final Kota से, कोटा से इलेवेंथ हमारे जज अपॉइंट हुए थे, वो हुए थे जस्टिस खेमचंद, खेमचंद, शेमचंद गुप्ता, ठीक है। तो ये जो हैं अपने जजेस हैं दोस्तों जो अपॉइंट हुए थे। इस प्रकार के प्रश्न RPSC पूछना शुरू कर चुकी है, ठीक है, ठीक है। तो देखिए मैं आपको वापस से रिमाइंड करवा देता हूं, फिर अपन उस क्वेश्चन पे फिर दोबारा चलते हैं। देखिए ग्यारह ऐसे जजेस अपॉइंट हुए थे, ठीक है। जोधपुर से दो हुए थे, जस्टिस लाल नवल किशोर, ठीक है, और जस्टिस कुंवर अमर सिंह जसोल। फिर देखिए तीसरे जो जज हुए थे जस्टिस कुंवर लाल बापना, ठीक है, जयपुर से। चौथे जो जज जयपुर से दो हुए थे जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम। उसी तरीके से उदयपुर से दो हुए थे जस्टिस जवान सिंह रणावत और शार्दुल सिंह मेहता। उसके बाद में एक एक जज हुए थे अपॉइंट कहां से? बूंदी से हुए थे दुर्ग सिंह शंकर दवे, बीकानेर से हुए थे त्रिलोचन दत्त, अलवर से हुए थे आनंद नारायण कौल, भरतपुर से हुए थे के के शर्मा जी और कोटा से हुए थे शेमचंद गुप्ता जी। अब आप इस प्रश्न पे आइए दोस्तों, यहां प्रश्न क्या पूछा हुआ है कि अमंग द जजेस of the Rajasthan high court who were administered oath on 29 अगस्त 1949, 29 अगस्त को किसको ओथ दिलाई गई थी, ठीक है, हमारे राज प्रमुख के द्वारा। तो इनकरेक्टली पेयर आपको निकालना है। तो जस्टिस लाल नवल किशोर जोधपुर से थे, बिल्कुल थे, जोधपुर से दो थे, उनमें से एक ये थे, तो ये सही है। जस्टिस कंवर लाल बापना, देखो जयपुर से थे कंवर लाल बापना, ठीक है। फिर जस्टिस जवान सिंह रणावत, ठीक है, जस्टिस जवान सिंह रणावत आप देखिए ये कहां से थे, ये कोटा से नहीं थे। जना-, जवान सिंह रणावत कहां से थे? अपने उदयपुर से थे दोस्तों। ये कहां से थे? उदयपुर से थे, अभी हमने देखा है। ये देखिए यहां पर जस्टिस जवान सिंह रणावत जो हैं ये कहां से थे? उदयपुर से थे। और लास्ट जो ऑप्शन है वो जस्टिस त्रिलोचन दत्त बीकानेर से। तो इसलिए इसका सही उत्तर क्या है, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है, ये कोटा से नहीं है, तो ये करेक्टली मैच नहीं है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ये, ठीक है। तो ये आप इस तरीके से जो है चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी और यही जो है प्रश्न इस प्रकार से पूछे जाते हैं, ठीक है। अब देखिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है, who among the following has been the chief secretary. ये स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन से डायरेक्ट क्वेश्चन आया है दोस्तों। फैक्चुअल क्वेश्चंस ज्यादा आए हैं पॉलिटी से और स्ट्रेट अवे ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चंस के लिए हमें प्रिपेयर्ड रहना पड़ेगा। मैं आपको प्रिपेयर करूंगा ताकि आप लोग जो हैं इस प्रकार के प्रश्न जो हैं कर सकें दोस्तों, ठीक है। चलिए तो देखिए इसके अंदर में वी नारायण, नारायणन, किशनपुरी, अब, आ, सांवलदान उज्जवल और मगराज कल्ला। अब देखो इतनी लंबी चीफ सेक्रेटरी की लिस्ट है, आप लोगों को याद करने के लिए जो है तक थोड़ा सा अपने को उसमें से क्या है स्मार्टली करना होता है। हम क्लास करेंगे तो डेफिनेटली हम बताएंगे किस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा कि, आ, बिल्कुल रोहित, इसका जो सही उत्तर है वो क्या है, आ, सी है, ठीक है। इसका सही उत्तर क्या होगा, सी होगा, ए बी एंड सी। तो ये सब क्या है, चीफ सेक्रेटरी राजस्थान के रहे हैं। कौन? नारायणन जी रहे हैं, किशन पुरी जी रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में सावलदान उज्जवल जी रहे हैं, ये नहीं रहे हैं चीफ सेक्रेटरी, ठीक है। तो यही सही है, मुख्य सचिव, चीफ सेक्रेटरी यानी कि मुख्य सचिव, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, चौदहवां प्रश्न है, which of the following statement about the state election commission of Rajasthan are correct. देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज के अंदर में एक आता है स्टेट इलेक्शन कमीशन, दूसरा आता है RPSC. ये दो इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं राजस्थान के पर्सपेक्टिव से, जिसे हमें एक तो हम पढ़ चुके हैं, इसको भी हम डेफिनेटली करेंगे, ठीक है।
तो ये देखिए, the state election commission Rajasthan was constituted in April 1994 under the article 243 K of the constitution. अब देखो आपको आर्टिकल भी याद होना चाहिए, आपको डेट भी याद होनी चाहिए कब कब वो अपॉइंट हुआ है। उसके बाद में देखो कि the state election commission is a single member commission, बिल्कुल सिंगल मेंबर कमीशन है, ठीक है, headed by the state election commissioner. तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि स्टेट इलेक्शन कमीशन के द्वारा ये हेड की जाती है। उसके बाद आप देखो कि the state election commission has a secretary who is also the chief electoral office, electoral officer for the state, ठीक है। तो इसका सही उत्तर आप बताइए, इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? तो आप देखिए ये एक छोटा सा एक पेज का डॉक्यूमेंट है स्टेट इलेक्शन कमीशन का, इसमें से सारे क्वेश्चंस आए हैं ये, ठीक है। मैं आपको दिखा रहा हूं सो that आपको बताऊं कि बेसिकली हम क्लास में क्या करने जा रहे हैं दोस्तों, ठीक है। तो आप देखिए यहां पर जो है कॉन्स्टिट्यूट कब किया गया था, अप्रैल 1994 के अंदर कॉन्स्टिट्यूट नहीं किया था। देखो आर्टिकल तो 243 के सही है, लेकिन ये जो ईयर है अप्रैल नहीं होके 1994, ये ईयर भी सही है, ये मंथ जो है अप्रैल नहीं है, मंथ कौन सा है आप देखिए जुलाई, ये जुलाई महीने के अंदर कॉन्स्टिट्यूट हुई थी। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका क्या हो गया, गलत हो गया। ऑप्शन ए गलत हो गया तो आपके पास में ऑप्शंस एलिमिनेट हो गए और आपका ऑप्शन क्या है B and C. The state election commission जो है वो सिंगल मेंबर कमीशन है बिल्कुल, और headed by the state election commissioner, ठीक है। और उसके बाद में state election commission has a secretary, सचिव होता है, who is also the CEO, that is chief electoral officer for the state. ये बिल्कुल सही उत्तर है। तो सही उत्तर क्या है दोस्तों इसका, बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अगर हम देखें बी एंड सी इसका सही उत्तर हो गया। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। देखो कैंडिडेट कैन नॉट कॉन्टेस्ट, ठीक है, from more than one wards in a municipal election, ठीक है, और a candidate can fill maximum 4 nomination papers from a ward in a municipal election. अब ये टॉपिक जो आया है ये आपका क्या है, Panchayati Raj institutions and urban local bodies, ये जो टॉपिक है उसमें से आया है, ठीक है। तो देखिए इट्स नॉट, मैं बता रहा हूं आज आपको शायद क्वेश्चन नहीं आ सकते हैं, लेकिन आने वाले समय में डेफिनेटली आपको ये सारे क्वेश्चंस आएंगे दोस्तों, ठीक है, और बहुत अच्छे से आएंगे, बिकॉज आप समझ रहे हैं मैं आपको ये क्यों बता रहा हूं। हमें अंडरस्टैंड करने की जरूरत है कि कई बार हमें क्लास में जब हमें पढ़ाना शुरू करूंगा उस वक्त आप ये प्रश्न करोगे कि इस तरीके के प्रश्न कौन पूछता है भाई, ठीक है, पूछते हैं ना, ऐसा कौन पूछता है भाई, ठीक है, तो ऐसा RPSC पूछती है। ये मैं जवाब आपको दूंगा, है ना, और आपको इस तरीके से तैयार करना पड़ेगा। डेफिनेटली स्टार्ट करेंगे, क्लासेस स्टार्ट करेंगे, पॉलिटी की क्लास, ठीक है, और अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि assistant professor अल्टीमेटली तो बनना है, नेट और सेट से तो कुछ होगा नहीं, ठीक है, अल्टीमेटली तो हम सबको assistant professor बनना है, है ना। तो यहां पर जो है करेक्ट उत्तर क्या होगा, दोनों ही इसके जो है करेक्ट हैं। कई बार ऐसा होता है कि नई स्टेटमेंट, देखो ये क्वेश्चन फ्रेम करने वाले के माइंड के ऊपर डिपेंड करता है कि किस प्रकार से प्रश्न उसने फ्रेम किया होगा। देखो जब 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 नया क्वेश्चन पेपर मतलब स्टेटमेंट फ्रेम करेगा ना, वो इतनी मेहनत क्यों करेगा कि वो एक रॉन्ग स्टेटमेंट फ्रेम करे, इतनी मेहनत कोई नहीं करता। तो आपको क्या है, राइट स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस इस तरीके के आपको मिल जाएंगे जहां पर बोथ यूजुअली करेक्ट होते हैं, यूजुअली मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा कि definitely a candidate can not contest more than one ward से ये कॉन्टेस्ट नहीं कर सकता है, जबकि एक एमपी और एमएलए कर सकता है, ठीक है, मोर देन, अच्छा मोर देन वन, हाँ मोर देन वन कॉन्स्टिट्यूंसी, दो कॉन्स्टिट्यूंसी से लड़ सकता है। जैसे राहुल गांधी जो है वायनाड से भी लड़े थे और रायबरेली से लड़े थे, तो राहुल गांधी जो है रायबरेली से तो हार गए स्मृति ईरानी से, वायनाड से जीत गए, लेकिन बेसिकली कुदरत को कुछ और मंजूर था, है ना, तो उनकी वायनाड की सदस्यता भी हाल ही में छिन गई, ठीक है। आप सब लोग अवगत होंगे डेफिनेटली करंट अफेयर्स से। तो a candidate can fill maximum four nomination papers, ठीक है, from a ward in a municipal election. ये आप देखिए कि चार नॉमिनेशन पेपर फाइल कर सकता है। चलिए इसका सही उत्तर क्या होगा, थर्ड, बोथ। देखो आरटीआई एक्ट, आरटीआई आपके कोर्स के अंदर में है। अब ये देखो आपको कितना पता होना चाहिए, आरटीआई क्या होता है ये तो सबको पता है, ठीक है, लेकिन आपसे ये पूछ रहा है under which section of the RTI Act of 2005 Rajasthan State Information Commission order shall be binding, किसके ऊपर, पब्लिक अथॉरिटी ऑफ राजस्थान के ऊपर। आप देखिए हिंदी के अंदर में सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 किस धारा के अंतर्गत राजस्थान के लोक अधिकारी पर राजस्थान राज्य सूचना आयोग का आदेश बाध्यकारी होता है, बाइंडिंग होता है, ठीक है, इस पब्लिक अथॉरिटी ऑफ राजस्थान के ऊपर में। तो अब आपको देखो चार पांच छह सात अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो अस्सी नब्बे पूरे सौ, ये भी अपन कैसे लगाएं जब आता ही नहीं कुछ हो, है ना। So it is more और less you have to read thoroughly, you have to read in depth, ठीक है, सो that आपको पता रहे कि कौन सा सेक्शन कौन सा, क्योंकि फैक्ट है, फैक्ट तो पूछेगा RPSC. assistant professor बनना है तो ये फैक्ट पूछेगा, इसीलिए ये तो रेस ही एलिमिनेट करने के लिए है। पेपर थर्ड से आप अगर एलिमिनेट हो गए तो आप पूरी रेस से बाहर पहले ही हो जाओगे, ठीक है। चलिए तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों, इसका सही उत्तर होगा फोर्थ, नाइनटीन सेवन, नाइनटीन सेवन, ठीक है, इसका फोर्थ उत्तर होगा नाइनटीन सेवन के सेक्शन के अंडर में।
देखिए ये उसी समय हाल ही में जब पूछा गया था, देखो यहाँ पर डेट लिखी हुई है फरवरी 2021 जब एग्जाम हुआ था, ठीक है, उसके कुछ महीने पहले का ये फ्रेम किया हुआ है। Who among the following is the economic adviser in the chief minister's office? CMO आपका टॉपिक है, मैंने आपको बताया था। तो चीफ मिनिस्टर्स ऑफिस उस वक्त कौन थे, ठीक है, अभी तो मतलब नहीं है, लेकिन अब देखिए अरविंद मयाराम जो थे वो उस वक्त क्या थे, अपने इकोनॉमिक एडवाइजर थे सीएमओ में, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा, ठीक है, तो अरविंद मयाराम। देखिए अगेन ये है, देखो कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ये आप जनरल आईक्यू से अगर आपने यूज किया है, कभी आपने फॉर्म भरते समय यूज किया है तो आप ये सॉल्व कर सकते हो। देखो एक एसएसओ आईडी पे आपने RPSC में अगर आप फॉर्म डाल रहे हो तो एसएसओ आईडी सेट का अभी हाल ही में आपने फॉर्म भरा होगा, एसएसओ आईडी का यूज किया होगा, तो SSO ID is required to get the information from Jan Suchna portal. आपके SYLLABUS में मेंशन्ड है जन सूचना पोर्टल, तो वहां से डायरेक्ट। तो क्या जन सूचना पोर्टल का तो अलग से पोर्टल है ना, तो क्या आपको एसएसओ आईडी रिक्वायर्ड है, ठीक है, क्या आपको एसएसओ आईडी रिक्वायर्ड है यहां पर? नहीं रिक्वायर्ड है, इसको हटा दो, ठीक है। There is no fees for getting information on e Mitra through Jan Suchna portal, बिल्कुल ऐसी कोई फीस ही नहीं है, जन सूचना पोर्टल पब्लिक डोमेन के अंदर में ओपनली अवेलेबल है, इसको सही कर दो। तो इसका आपका आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा only two is correct, only two is correct, ये आपका आंसर आ जाएगा। एटीन नंबर क्वेश्चन का क्या है दोस्तों, ओनली टू इज करेक्ट, ठीक है। तो जन सूचना पोर्टल जो है वहां पर आपको एसएसओ आईडी नहीं लगेगी, आप डायरेक्टली इसके पोर्टल के ऊपर जाइए और सर्च कर लीजिए जो भी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट स्कीम्स की आपको रिक्वायर्ड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए नाइनटीन्थ क्वेश्चन, पेनल्टीमेट क्वेश्चन, इसके बाद में एक और क्वेश्चन है और हमारा RAJASTHAN POLITY 2021 ASSISTANT PROFESSOR का जो क्वेश्चंस आए थे वो खत्म हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। और डेफिनेटली मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि रेगुलर क्लासेस के अंदर में आप बने रहेंगे तो आप एक एक चीज को आप देख रहे हैं, एक एक डेट आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी आपने एक भी क्लास मिस की और आप रेस से बाहर, ठीक है। इतनी इंपॉर्टेंट रहेंगी मेरी आने वाली क्लासेस आप सब लोगों के लिए। Which of the following is incorrectly listed as an aspect of good governance by the Rajasthan Sampark? Rajasthan Sampark आप सब लोग अवगत होंगे अगर आप राजस्थान से हैं, बाहर वाले शायद नहीं हो, लेकिन राजस्थान संपर्क 181 हेल्पलाइन नंबर है जहां पर आप जो है कोई भी शिकायत कर सकते हैं, किसी भी प्रकार का रेजोल्यूशन अपनी समस्या का पा सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो अगर आपने इसके बारे में पढ़ा है तो राजस्थान संपर्क किसके लिए है? गवर्नमेंट ने जो है पब्लिक सर्विस डिलीवरी के लिए, बेटर पब्लिक सर्विस डिलीवरी के लिए किया है, ठीक है। तो public, robust public service delivery आ जाता है। 181 पे मैंने अभी आपको बोला कि आप अपनी कोई भी शिकायत कर सकते हैं और उसका निवारण कर सकते हो, तो डेफिनेटली ग्रीवांस रिड्रेसल तो है। और देखो इससे क्या बढ़ रहा है, इससे बढ़ रहा है पारदर्शिता, इससे ट्रांसपेरेंसी बढ़ रही है कि गवर्नमेंट का कोई भी ऑफिस जो है आप अगर कंप्लेन करते हो तो आप उसमें संज्ञान ले सकते हैं। तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ रही है, इसीलिए ये ट्रस्ट जो है ये इससे एसोसिएटेड नहीं है, किससे, राजस्थान संपर्क से डायरेक्टली, ठीक है, गुड गवर्नेंस से। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा थर्ड, ठीक है, विश्वास जो है वो इसमें कहीं पे भी लिस्टेड नहीं है एक गुड गवर्नेंस के राजस्थान के एस्पेक्ट में, ठीक है। जनरल आईक्यू के बेसिस के ऊपर में अगर आप थोड़ा सा तर्क शक्ति के साथ में काम करते हैं, मैंने SYLLABUS पवन कुमार जी डाल दिया है ग्रुप पे, आप देखिएगा SYLLABUS डाल दिया है, SYLLABUS का डिटेल्ड माइक्रो एनालिसिस लिया है, वीडियो सेशन देखिएगा आप, ठीक है पवन जी आप देखिए, जस्ट इससे पूर्व वाला जो है BOOK LIST का सेशन था, BOOK LIST वाले सेशन से पहले माइक्रो एनालिसिस ऑफ SYLLABUS किया है मैंने, इसीलिए ही क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बढ़ रहा हूं। हाँ मैं जानता हूं मैं थोड़ा धीमे बढ़ रहा हूं, कछुए की चाल चल रहे हैं, लेकिन आपको पता है रेस में वही जीतता है क्या, जो कछुआ होता है, है ना, क्योंकि कछुआ समझदार होता है, कछुआ संघर्षशील होता है, कछुआ लगातार जो है कंटिन्यूटी के साथ में अपनी प्रिपरेशन करता रहता है। और खरगोश जो होता है वो क्या करता है, उसके पास में पेशेंस की कमी होती है, उसके पास में परसिवरेंस नहीं होता है, उसके पास में डिसिप्लिन नहीं होता है, इस वजह से खरगोश जो है वो हमेशा जो है हार जाता है। आपने एक मैच सेशन मिस किया, आपने अपनी पलक झपका दी, इसका मतलब बेसिकली क्या हुआ, तब तक आप देखिए SYLLABUS से हम BOOK LIST और BOOK LIST से हम राजस्थान पॉलिटी के इस पर्टिकुलर पे आ गए हैं। GEOGRAPHY का भी डाल दिया है मैंने, GEOGRAPHY का भी माइक्रो एनालिसिस कर दिया है पवन जी, आप प्लेलिस्ट में जाके देखिए, आपको दो प्लेलिस्ट मिलेंगी, एक RPSC assistant professor paper third GK की मिलेगी और दूसरी RPSC assistant professor geography paper की मिलेगी। दो प्लेलिस्ट बनी हुई हैं और दोनों ही प्लेलिस्ट में सिस्टमैटिकली मैंने आपको सारी चीजें डाल दी हैं, आपको SYLLABUS डाला है, आपको BOOK LIST डाल दी है। और अब धीरे धीरे अब हम जो हैं इवनिंग के सेशन के अंदर में पांच बजे आप लोगों के लिए मैं ASSISTANT PROFESSOR के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स भी लेकर के आऊंगा दोस्तों, ठीक है। सो आपकी जो समस्या थी पांच बजे वाली, ठीक है, वो भी सॉल्व हो गई, ठीक है। चलिए तो हम मॉर्निंग शिफ्ट के अंदर में PAPER 3 करेंगे, इवनिंग शिफ्ट में पेपर जो है GEOGRAPHY करेंगे अपना, ठीक है। चलिए तो देखिए the jurisdiction of Rajasthan human rights commission, जो ह्यूमन राइट्स कमीशन है उसके ज्यूरिसडिक्शन में क्या-क्या आते हैं देखो, ठीक है। R H R C Rajasthan state जो है state human rights commission R S H R C, ये आपके SYLLABUS में है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये, ठीक है। देखो ये सिविल और पॉलिटिकल राइट का ध्यान तो लेती है, क्या ये इकोनॉमिक राइट्स का भी ध्यान रखती है, उसके भी ज्यूरिसडिक्शन में क्या ये आता है, और क्या इसके अंदर में सोशल और कल्चरल राइट्स भी आते हैं। तो बिल्कुल आप देखिए कि सिविल राइट्स तो आते ही हैं, ठीक है, हमारे जो भी फंडामेंटल राइट्स हैं उसको स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन के, देखो ह्यूमन राइट्स में आप इतना बड़ा स्पेयर है ना कि उसके अंदर में मल्टी डायमेंशनल राइट्स आ जाते हैं। तो आप आंख बंद करके भी अगर बोलोगे कि ऑल ऑफ द अबव जो है सही होगा, यानी इकोनॉमिक भी आएगा, सोशल भी आएगा, कल्चरल भी आएगा, तो ये सही हो जाएगा। स्टेट ह्यूमन क्या universal declaration of human rights जो है 1993 वाला जो है उसके एक्ट के बाद में हमारे यहाँ पर भी state human rights commission form हुए थे दोस्तों, ठीक है।
अच्छा, हिंदी ट्रांसलेट के लिए आपने बोला था, ट्रांसलेट डेफिनेटली मैं करके डाल देता हूं, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो ये क्या है, ए बी एंड सी इसका सही उत्तर होगा दोस्तों। तो उसके लिए मैं डेफिनेटली पवन जी माफ़ी मांगता हूँ, मैं आपको जल्द ही जो है हिंदी का ट्रांसलेशन भी डाल दूंगा। तो दोस्तों ये थे अपने राजस्थान पॉलिटी के। कल जो है हम राजस्थान GEOGRAPHY के देखेंगे 10 बजे इसी समय पर, ठीक है। आप सब लोग जरूर जो है प्रेजेंट रहिएगा और राजस्थान GEOGRAPHY के हम पेपर्स जो हैं एनालाइज करेंगे। तो पेपर एनालिसिस के बाद में जब हमारे सारे पेपर के एनालाइज हो जाएंगे 2021 और 2024, उसके बाद में हम क्या करेंगे, अपनी क्लास जो है सुचारू ढंग से शुरू कर देंगे दोस्तों। उसी तरीके से हम सिस्टमेटिकली जो है प्रिपरेशन कर रहे हैं, जहां पर हमें ये सारी चीज़ें ज़रूरत है एग्जाम पैटर्न को जानना, ठीक है। एग्जाम पैटर्न बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इसी तरीके से हम GEOGRAPHY का भी डालेंगे और डेफिनेटली आज हो सकता है आपको कई सारे प्रश्न नहीं आए होंगे, लेकिन आप बने रहिएगा क्लास में, ठीक है। और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा RAMAS GURUKUL को, अगर नहीं, क्योंकि अगर आपने आ, मतलब जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो यकीन मानिएगा कि आप कहीं ना कहीं जो है रेस में पीछे पिछड़ रहे हैं। Thank you very much for being present here, ठीक है। तो thank you so much for attending the session and will definitely, ठीक है, look forward for your attendance in the class, ठीक है। I am eager to interact with you more and more, ठीक है, on this platform and share more and more on this platform, ठीक है। तो इसी वजह से मैं अगर आपसे नॉलेज शेयर करता हूं तो आप इन सेशंस को शेयर तो कर ही सकते हो दोस्तों, ठीक है। Thank you very much. Vande Mataram दोस्तों, जय हिंद।